दिल्ली में अभी तक के जितने पिछले दो-तीन महीने सारे मिला के करोना के जितने मरीज हुए उनकी संख्या लगबग एक लाख पहुँच गई है लेकिन एक लाख से घवराने के जुरूरत नहीं है इन में से लगबग 72,000 मरीज ठीक हो गए है दिल्ली में ठीक होने वालों की 72 प्रतिशत हो गई है जो भी बहुत बड़ी है तो इसका मतलब लोग बिमार तो हो रहे हैं लेकिन साथ साथ ठीक होते जा रहे हैं पिछले हफ़ते दिल्ली में करोना की स्थिती में और अधिक सुधार हुआ है जैसे जून के महीने में जब हम टेस्ट किया करते थे सौ लोगों के टेस्ट करते थे तो उसमें से 35 लोग करोना के मरीज निकल के आते थे अब दिल्ली में हम 100 लोगों के टेस्ट करते हैं तो वो किवल उसमें 11 लोगी मरीज निकल के आते हैं तो एक तरह से इसको positivity ratio कहते हैं इस तरह से इसमें सुधार हुआ दिल्ली में अब रोज 20 से 24 हजार के बीच में टेस्ट हो रहे हैं और अभी अभी में देख रहा था एप के उपर दिली में इस टाइंग करोना के पंदरा हजार के करीब बेड हैं टोटल और उसमें से केवल इक्यावन सो बेड पे पेशेंट मरीज हैं तो अस्पतालों में जितने अस्पताल हैं सारे अस्पतालों में मिलाके केवल इक्यावन सो मरीज हैं पिछले हफ़ते दिली के अस्पतालों में बासट सो मरीज थे करोना के आज कम होके एक हफ़ते में इक्यावन सो मरीज रह गए तो अस्पतालों में मरीजों की संख्यट कम हो रही है मरीज ठीक हो के घर जा रहे हैं और इस टाइम डिल्ली में लोगों को ना टेस्टिंग की कोई समस्या हो रही है और ना बेड्स की कोई समस्या है बेड्स भी असानी से मिल रहे हैं बेड्स को लेके कोई अफरात अफरी नहीं है एप के उपर आप देख सकते हैं कि कि बेड कहां खाली हैं। जादा लोग जो हैं उनका घरों में जैसे आज 25,000 अभी टोटल आज दिल्ली में मरीज हैं करन, अभी 25,000 उनमें से 15,000 मरीज घरों में उनका इलाग चल रहा है। तो घरों में जो हमारा प्रोग्राम है लोगों की देखवाल करने का घरों का होम आइसोलेशन का प्रोग्राम हर घर में हम ओक्सीमीटर पहुचाते हैं वो बहुत सफल हुआ है और लोग घरों के अंदर ही ठीक हो रहे हैं मौत का रेशो भी कम हुआ है एक दिन जून के महीने में ऐसा आया था जब सवा सो से जादा मौत हो गई थी आज दिल्ली में पचपन साथ पचपन साथ के आसपास मौत हो रही हैं और भी कम करनी है लेकिन पहले के मकाबले आधी मौत हो गई है पिछले हफ़ते हम लोगों ने प्लाजमा बैंक शुरू किया था देश का पहला करोना प्लाजमा बैंक जब तक करोना की वैक्सिन नहीं आ जाती है तब तक करोना का इलाज नहीं है लेकिन तब तक प्लाजमा जो है प्लाजमा के जो ट्राइल किये गए दिल्ली में ट्राइल के जो नतीजे आए वो नतीजे ये दिखाते हैं कि प्लाजमा से लोगों को करोना में मदद मिलती है जो moderate patient हैं वो severe होने से बचते हैं उनकी स्थिती सुधर जाती है मौत के उपर control करने में मदद मिलती है तो पिछले हफ़ते हम लोगों ने देश का पहला plasma bank बनाया था अभी तक दिल्ली में plasma लेने वालों की अफरात अफरी मची हुई थी क्योंकि किसी को पता नहीं था plasma चाहिए तो कहां जाएं अब वो अफरात अफरी कम हुई है पिछले कुछ दिनों के अंदर लोग सब को पता है अब ILBS जा सकते हैं ILBS में plasma मिल रहा है पिछले हफ़ते चार-पांच दिन दिस्पतवार को ये plasma bank शुरू हुआ था पिछले चार-पांच दिन में जितनी डिमांड है plasma की वो बहुत जादा है और जो सप्लाई है वो बहुत कम है मतलब plasma डोनेट करने वालों के संख्या कम है plasma की मांग करने वालों के संख्या जादा है तो अगर प्लाजमा डोनेट करने वालों की संख्या नहीं बढ़ी जल्दी से तो थोड़े दिन में जो स्टॉक में प्लाजमा इनके पास पड़ा हुआ है वो सारा खतम हो जाएगा तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है हाद जोड़ के कि ज्यादा से ज्यादा लोग सामने आएं और प्लाजमा डोनेट करें इसमें घबराने की बिल्कुल कोई बात नहीं है कोई कमजोरी नहीं आएगी किसी तरह का कोई दर्द नहीं होगा आपके आने जाने का पूरी विवस्था हम लोग कर रहे हैं कोई भी कुछ लोगों ने ये कहा जी अगर हम दुबारा करोना के अस्पिताल में जाएंगे अपने साथ अगर किसी को लेके जाएंगे उनको करोना जाएगा हमने प्लाजमा बैंक आई एल बीएस में बनाया है आई एल बीएस नॉन कोविड आस्पिटल है वहाँ पे कोई करोना के मरीज नहीं है तो वहाँ जाने से आपको करोना नहीं होगा इसके लिए आप चिंता मत करें मेरी एक टीम है जो डॉक्टर्स की टीम है जो करोना से जो मरीज ठीक हुए है उनको कॉल कर रही है फोन कर रही है उनसे निवेदन कर रही है से मेरी अपील है जितने भी अस्पिताल करोना का इलाज कर रहे हैं कि जब आपके यहां से कोई मरीज ठीक होके जाए तो बिठा के पांच मिनिट उसके कांसलिंग कीजेगा कि चौदा दिन के बाद ठीक होने के चौदा दिन के बाद वो प्लाजमा जरूर दे अभी तक पिछ कि जो को इच लोगों से बात की जिन जो कुरोना से ठीक हो गए थे जिनको 14 दिन पूरे हो गए थे उन लोगों को फोन करके मैंने खुद उसके बात की और मुझे बहुत खुशी हुई जो response मुझे उन लोगों से मिला, सब लोग plasma donate करने के लिए तयार बैठे हैं, तो पहले आईए इन में से दो लोगों की साथ मेरी जो बात्चीप हुई वो सुनते हैं, पहले रफ्स है करन जी, जो plasma देने के लिए तयार हैं, उनसे मेरी बात हुई थी, उनकी भी बात्चीप सुनते हैं, अच्छे response थे, एक विक्ति ने तो कादर जी हम छे दोस्त हैं, छे के छे दोस्तों को करोना हो गया था, सब लोग ठीक हो गए हैं, और अपने 14 दिन पूरे होते ही हम सब लोग plasma डोनेट करेंगे, ये सब लोग हमारे hero हैं, ये सब लोग निस्वार्थ भाव से डोनेट कर रहा हैं, इनको क्या पड़ी थी, ये कोरोना हुआ है इन लोगों को ठीक हो गए, ये भी घर जाके बैठ लेकिन इस सब लोग समाज के लिए किसी की जान बचाने के लिए कुछ कर रहा है और ये सभी लोग मेरी उमीद हैं, ये सभी लोग दिली के लोगों की उमीद हैं, मेरी ये गुजारिश है कि ऐसे लोगों को पूरे समाज को सम्मान करना चाहिए और खास तोर से सभी RWS से मेरी उमीद है कि ऐसे लोग जो जो प्लाजमा डोनेट कर रहे हैं अपने अपने इलाके में इनका भव्य सम्मान होना चाहिए, सारवजनिक सम्मान होना चाहिए, पब् झाल शोliamo कि झाल कि झाल